नमस्कार दोस्तों आई, welcome you all to study IQ, एक बहुती ज़रा important topic हम discuss करेंगे, इस वीडियो में UPSC point of view से काफी ज़रा important है, formalin in fish, क्या मचलियों में formalin पाय जा रहा है, इसका अर्थ क्या है, बहुत सारी states ने मचलियों का import ban क्यों कर दिया, और ये import ऐसा नहीं है कि भागी country से ban किया है अपने ही देश की states से, कई हमारे देश की states ने import मचलियों का ban कर दिया है, because of the fear of formalin, तो जानेंगे यहाँ पे कहानी क्या है, formalin गातक किस तरी कैसे हो सकता है, और way forward भी क्या सकती है, इस problem की, so a lot to know, a lot to discuss as always, but before we begin, मैं बता दूँ कि Study IQ के pen drive courses आते हैं सब exams के लिए, SSE, Bank, UPSC नवार्द, इनको आप order कर सकते हैं, study IQ.com पे और आप इन numbers पे call भी कर सकते हैं, तो recently हुआ क्या है, देखो, गोआ इंडिया की एक fish loving state मानी जाती है, यहाँ के लोग fish खाना पसंद करते हैं, साल के बारा महीने, अभी इस वक्त मौनसून चल रहा है, मौनसून के time में गोआ क जो मश्वारे हैं, वो मश्ली नहीं पकड़ते, तब इनको मश्ली तो खानी है यहाँ के लोगों को, तो यह करते हैं कि तामिल लाडू, आंदरपदेश, आसपास के जो राज्ये हैं, वहाँ से fish को import करते हैं, अपने राज्ये में ताकि यहाँ पे consume किया जा सके, अभी क्य हुआ है कि अचानक से यहाँ की सरकार ने, गोवा की सरकार ने 15 दिन का import band लगा दिया है, कि तामिल लाडू, आंदरपदेश से कोई भी fish नहीं आएगी, गोवा में, क्यों नहीं आएगी, इसका reason यह है, कि कुछ जो यहाँ पे fish इंपोर्ट की जा रही थी, उसमें पाया ग गई, तो यहाँ पर आप दे सकते हैं, tweet है, मनुहर पारिकर जीदवारा, the chief minister of Goa, और यहाँ पर लिखा हुआ है, fish being a staple diet of Goans, Goans के लिए fish एक staple diet है, almost रोजी खाते हैं वो, उनने काया कि I am personally monitoring the situation of formalin in fish, और यहाँ पर आगे लिखा हुआ है, कि यह गोवा के लोगों के hit के लि है क्या, formalin एक cancer causing agent है, आप अगर छोटी मातरा में रोज, formalin का consumption करोगे, तो आपको पहले तो पेट दर्ध होगा, आपके काफी उल्टी आ सकती है, आपको आखों में दर्ध होगा, various problems आपको यहाँ पर हो सकती है, फिर अगर लंबे duration के लिए formalin consume करते रहे, तो cancer भी आपको हो सकता है, तो यह cancer causing agent का इस्तमाल भी क्या है, क्या यह बस exist करता है, cancer create करने के लिए नहीं, इसका एक use भी है, अपने mortuary देखी होगी, mortuary basically होती है, ऐसी जगा जहाँ पर dead body को जलाने से पहले या उसको दफनाने से पहले, वहाँ पे रखा जाता है, तो वहाँ पे जब रख होता है इसका, हाँ, अब यह वैसे हम dead bodies पे use करते हैं, morturies पे, मगर यहाँ पे हम कैसे use कर रहे हैं, मचलियों पे, हम यह क्यों कर रहे हैं, यह भी जान लेते हैं, देखो fish को हम कहते हैं, एक perishable commodity, जो जल्दी से खराब हो सकती है, मानलो तामिल नाडू में किसी fisherman ने वहाँ पर मचली पकड़ी, तो जल्दी से उसको market में पहुचाना होगा, नहीं तो रास्ते में वह खराब हो भी सकती है, और बहुत सारी मचली जो पकड़ी जाती है, हिंदू सान इतना बड़ा इतना बड़ा देश है, आपको इतना ट्रावल करना पड़ता है, infrastructure भी इतना developed है नह आपको जब मचली को preserve करना है, तो आपको proper तरीके से 5 degree Celsius का temperature maintain करना होगा, अगर आप नहीं कर पाए, तो मचली spoil हो जाएगी, market में इसको कोई खरीदेगा नहीं, तो यहाँ पर इन्होंने नया formula ये निकाला, कि मचली को पकड़ते ही क्या गरते हैं ये, मचली को डाल देते ह फॉर्मलेन के एक barrel के अंदर, वहाँ पर मचली काफिया तक preserved रहती है, फिर इसको जहां भी लेके जाना है, तामिल नाडू से गोवा, गोवा से मन्यपुर जी हां, इवन जो मारा नौर्थीस इंडिया है, वहाँ पर भी जो ये मचली खाना पसंद करते हैं, ये यहाँ से अंदर पतेश, तामिलाडू से ही आती है, तो काफी बार वहाँ पर भी फॉर्मलेन लगी हुई मचली पाई गई है, और आज के टाइम में नौर्थीस की भी काफी स्टेट्स ने यहाँ पर मचली को इंपोर्ट करना बैन कर दिया है, अलॉंग विद गोवा, तो जो ये श लाई महीने में पहली बार हम फॉर्मलेन लगी हुई मचली नहीं देख रहें, इससे पहले जून 2018 में भी केला में 9600 किलो फॉर्मलेन लगी हुई मचली और प्राउन दोनों यहाँ पे पकड़े गए थे, और ये जो सीजर हुआ था, ये ओपरेशन सागर रानी के अंडर ह अपरेशन सागर रानी क्या है इस पर अलग से वीडियो बन चुकी है, आप स्टेडी एक्यू में सर्च करोगी तो आपको मिल जाएगी, तो अभी एक क्वेशन आपके मायन में ये भी आ सकता है, कि ठीक है गोवा को इंपोर्ट करनी पड़ती है फिश, मगर ये मौनसून क टाइम फिश यहाँ पर अपने कोस्टल एरिया में क्यों नहीं करते, देखो मौनसून के टाइम में क्या होता है, 61 डे का फिशिंग बैन इंपोस के जाता है यहाँ पर गोवा में, और गोवा आसपास की जो स्टेट से अंदर पतेश करनाट का मारास्टा केला, यहाँ से अवाइड करने के लिए यह इंड्यूस किया गया था, और इस पिरेट में जरातार गोवान्स, सॉल्टेड मचली या फिर प्रिजर्ड मचली या और टाइक की मचली खाना पसंद करते हैं, अब यहाँ पर वे फॉरवर्ड क्या हो सकती है, प्रोब्लम काफी सीरियस है, बह टेकनोलजी का इस्तमाल करो, टेकनोलजी का इस्तमाल आप कैसे कर सकते हो, दिको कोची बेस्ट, सेंट्रल इंसिट्यूट और फिशरी टेकनोलजी जो है, यह आद देना काफी इंपॉर्डन है, इन्होंने किट भी डेवलप करी थी, जिससे आप मचली में फॉर्मलेन की मा पात्रा डिटेक्ट कर सकते हो, और आज के टाइम में इस किट को इस्तमाल किया भी जा रहा है, इसी की वज़े से बहुत सारी मचलियां पकड़ी जा चुकी है, जिन में फॉर्मलेन लगा हुआ था, वो मचलियां लोगों के पेट में जाने वाली थी, मगर लोग वहाँ प करना पड़ेगा, ये एक काफी important part है, short term solution का, long term में हम क्या कर सकते हैं, देको सारी कहान नहीं यहां पे आती है, infrastructure पे, मैं आपको यह बता दूँ कि कोई intentionally किसी को cancer देना नहीं जाएगा, कुछ rare cases में हो सकता है, मगर intentionally कोई यह नहीं चाहेगा, कि वो ऐसी मचली यहां पे पोचान नहीं होती है, market में, तो यहां पे infrastructure की जो कमी है आज के time है, उसकी वे से बहुत सारे businessmen को काफी नुकसान भी होता है, क्योंकि देखो, आपने आंदर परदेश में मचली पकड़ी, फिर आपको गोआ में लेके जाना है, ठीक है, तो रास्ते में क्या होता है, पहली infrastructure improve कर लें, और यह जो businessmen है, इनकी help करें, जो transport करते हैं, फिश को एजगा से दूसरी जगा, यहां पे सरकार इनकी सहाइता करें, तो भी हो सकता है, कि यहां पे यह intentionally formalal का इसमाल क्यों करेंगे, जब इनको national तरीके से फिश को preserve करने का रास्ता मिल जाएगा, तो यह काफी अ सुनिएगा, जो भी वो अगर कुछ यहां पे आपकी safety के लिए कुछ बात कहती है, उसको implement भी करिएगा, क्योंकि हम नहीं चाहते कि आप बिमार हो, and stay safe, and that's all I have to say, in this video, God bless you all.